वृत्त के चाप द्वारा वृत्त के केंद्र पर अंतरित कोण। वृत्त पर कोई दो बिंदु ए और बी हो तो वृत्त दो चापों में बट जाता है। लघु चाप ए बी के अंत बिंदु ए और बी को केंद्र ओ से मिलाइए। चाप ए बी के द्वारा केंद्र पर बना कोण ए ओ बी केंद्रीय कोण कहलाता है। पुनः वृत्त पर दो बिंदु पी और क्यू इस प्रकार लेते हैं कि उनसे बने लघु चाप पी क्यू की लंबाई लघु चाप ए बी से अधिक हो तथा वह केंद्र ओ पर कोण पी ओ क्यू बनाता हो। देखिए आकृति चौवालीस। क्या चाप की लंबाई तथा चाप द्वारा केंद्र पर बनाए गए कोण में कोई संबंध देख पा रहे हैं? आकृति चौवालीस में आप देख सकते हैं कि चाप की लंबाई अधिक होने पर केंद्र में बना कोण भी अधिक होता है। सोचें एवं चर्चा करें। एक वृत्त के लघु चाप ए पी बी का अंश माप आकृति 45 x डिग्री हो तो दीर्घ चाप ए एम बी का अंश माप 360 डिग्री माइनस एक्स डिग्री होता है। क्यों? वृत्त के चाप के अंत बिंदुओं को वृत्त की शेष परिधि में स्थित किसी बिंदु से मिलाइए, जैसे आकृति 46 में दिखाया गया है। तब कोण ए सी बी चाप ए पी बी द्वारा परिधि के से बिंदु पर बनाया गया कोण कहलाता है। आइए अब हम एक चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण तथा वृत्त के परिधि के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण में संबंध देखते हैं। प्रमेय सात, कथन, वृत्त के किसी चाप द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण वृत्त के परिधि के शेष भाग के किसी बिंदु पर अंतरित कोण का दुगुना होता है। चलिए बच्चों, वृत्त के एक और गुणधर्म पर बात करते हैं। इसके अनुसार वृत्त के किसी चाप द्वारा केंद्र पर बना कोण वृत्त के उसी चाप द्वारा शेष परिधि पर स्थित किसी बिंदु पर बने कोण का दुगुना होता है। इसके लिए हम वृत्त की परिधि पर दो बिंदु ए बी लेते हैं, जिससे हमें ए बी एक चाप मिलेगा। तो चलिए इसके लिए हम वृत्त की परिधि पर कोई दो बिंदु, यहाँ पर बिंदु ए ले लेते हैं और ये बिंदु बी ले लिया और इस प्रकार ये ए बी एक चाप हमें मिल गया। हमें इस चाप की सहायता से केंद्र पर एक कोण अंतरित करना है और इसी चाप से शेष परिधि पर कोई बिंदु लेकर एक कोण अंतरित करना है और यह देखना है कि इन कोणों के बीच क्या संबंध है। चलिए तो सबसे पहले हम एक शेष परिधि पर एक और बिंदु ले लेते हैं। कहीं पे भी शेष परिधि पर हमने यहाँ मान लीजिए यहाँ पर एक बिंदु लिया, लेकिन यहाँ भी हमें कोण का मापन करना है, तो चांदा यहाँ पर हम फंसा कर रख देते हैं। ये हमने शेष परिधि पर भी एक बिंदु ले लिया है चांदे के साथ। अब हम इस चाप ए बी से केंद्र पर एक कोण बनाने के लिए धागे की सहायता से कोण अंतरित कर लेते हैं। ये देख लीजिए, इसे अच्छी तरह से यहाँ फंसा दिया और उसके बाद ये हो गया।
ए ओ बी एक कोण, जो जो कि ए बी चाप द्वारा केंद्र पर बन रहा है। ठीक है, चलिए हम बिंदु सी पर, जो कि शेष परिधि पर लिया गया बिंदु है, उस पर भी कोण बना लेते हैं। उसके बाद हम दोनों कोणों का मापन कर लेंगे। ये हो गया, देखिए ये भी ए बी चाप द्वारा बनने वाला ही कोण है, जो कि वृत्त की परिधि पर किसी बिंदु पर बन रहा है। ये हमने दो कोण प्राप्त कर लिए। अब इन कोणों का मापन करते हैं। चलिए ए बी चाप द्वारा जो केंद्र पर कोण बन रहा है उसका हम मापन कर लें। आधार रेखा के समानांतर हम देखिए इस रेखा को ले ले रहे हैं, ए ओ को, रेखाखंड जो है ए ओ है। और अब हम कोण का मापन करें तो आप देख रहे हैं कि अस्सी दशमलव छः अंश जो है वो कोण का माप हमें मिल रहा है। अब हमें इसका मापन करना है बिंदु सी पर। बिंदु सी पर हम देख लें तो ये आधार रेखा बीसी, बीसी को हम आधार रेखा ले रहे हैं और कोण को हम देख रहे हैं तो ये हमें मिल रहा है चालीस दशमलव तीन अंश। तो चालीस दशमलव तीन और अस्सी दशमलव छः में क्या संबंध है? चालीस दशमलव तीन का अस्सी दशमलव छः जो है वो दुगुना है। इसका मतलब वृत्त के किसी चाप द्वारा केंद्र पर जो बना कोण है वो उसी चाप द्वारा शेष परिधि पर बने किसी बिंदु पर बने कोण का दुगुना होता है।
चलिए, हमने प्रायोगिक सत्यापन देखा इस गुणधर्म का, अब हम इसे तार्किक रूप से सिद्ध करते हैं।